Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिलते रहते हैं, वो भी रोज। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर आप बहुत दिनों से दाद खाज खुजली से परेशान हैं, बहुत सारी आपने ट्रीटमेंट्स ले ली है, क्रीम लगा चुके हैं, दवाइयाँ खा चुके हैं, तो भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो एक बार इस घरेलू नुस्खे को ज़रूर ट्राई करके देखें। ये होम मेड रेमेडी जो है दोस्तों 100% वर्क करेगी और होम मेड रेमेडीज़ का कभी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। हाँ, बिल्कुल सेफ़ रेमेडी है और बहुत ही आसान सी रेमेडी है, बहुत ही जल्दी बनने वाली रेमेडी है। आप बहुत ही आसानी से इसे घर पर ही बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है नीम का तेल। आपको नीम का तेल किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा या फिर आपको आयुर्वेदिक स्टोर में भी मिल जाएगा। अगर आपके पास नीम का तेल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप नीम की पत्तियों को तेल में, किसी भी तेल में डुबाकर उसे उबाल कर उसका तेल आप बना सकते हैं। नीम में एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल गुण होते हैं जो कि हमारे स्किन इन्फेक्शन को जड़ से ख़त्म कर देते हैं। अगर आपके पास नीम का तेल नहीं है तो नीम का तेल आप घर में कैसे बनाएंगे, चलिए वो बता देती हूँ। कुछ पत्तियाँ आप ले लें नीम के पत्ते की और उसके बाद आप किसी भी तेल में इसे उबाल कर इसका तेल आप बना सकते हैं। चाहे आप नारियल का तेल लें, चाहे आप सरसों का तेल लें। बस आप आधी कटोरी नीम की पत्तियाँ ले लें, उसको तेल में डाल लें और उसको उबाल लें। ठंडा होने के बाद छान लें और आपका नीम का तेल तैयार हो जाएगा। तो बस इस तरीके से आप नीम का तेल घर पर ही बना सकते हैं। तो यहाँ इस रेमेडी में आप दोनों में से कोई भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आप नीम का तेल घर पे बनाएं या नीम का तेल आप मार्केट से लाएं, दोनों में से कोई भी आप इस्तेमाल करें। नीम का तेल जो है चर्म रोग यानी कि स्किन डिजीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो यहाँ पे इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको लेना है एक चम्मच नीम का तेल। नीम का ये जो तेल है आपकी त्वचा से संबंधित सभी बीमारियों को दूर करता है। नीम का तेल फोड़े फुंसी में भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, हर तरीके के घाव के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। नीम का तेल आपकी आधी से ज़्यादा परेशानी को दूर करेगा दोस्तों। साथ ही आपको अपने साफ सफाई का भी पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, हमारे शरीर के जिस भी हिस्से में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, चिपचिपी हो जाती है त्वचा, वहाँ पर ये जो इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन होने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अगली चीज़ जो हमें इस रेमेडी में लगने वाली है वो है डेटॉल। इस रेमेडी को बनाने के लिए ज़्यादा नहीं, केवल एक से दो बूंद ही डेटॉल की हमें लगने वाली है। डेटॉल के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि डेटॉल जो है एंटीसेप्टिक होता है और साथ ही डेटॉल कीटाणुओं को मारने का काम करता है और चर्म रोग को भी ठीक करता है। तो बस दो बूंद मैंने यहाँ पे डेटॉल की मिलाई है। दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बस दो बूंद से ज़्यादा आपको डेटॉल को इसमें नहीं मिलाना है।
नीम में तो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कई औषधियाँ ऐसी होती है कि जिसमें हम नीम का इस्तेमाल करते हैं। ये आपके फंगल इन्फेक्शन को जड़ से समाप्त कर देगा दोस्तों। ये जो नुस्खा हम बना रहे हैं बिल्कुल आयुर्वेदिक तरीके से बना रहे हैं। जो अगला इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पे लिया है वो है पुदीन हरा। तो पुदीन हरा आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। तो पुदीने की छोटी छोटी गोलियाँ आती हैं वो बहुत ही इफेक्टिव होती हैं और इसे हमें केवल दो ही गोलियाँ लेना है, क्योंकि ये छोटी छोटी है, केवल दो ही गोलियाँ हमें इस रेमेडी में लगने वाली है। पुदीना जो है हमारे दांत खाज खुजली की जगहों पे ठंडक देता है और साथ ही इचिंग जो खुजली होती है उसे शांत करता है और साथ ही साथ घाव को भरने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पुदीना तो वैसे हम अपने घर में रखते ही है, कभी भी पेट दर्द में काम आता है। अगर आपके पास पुदीने की गोलियाँ नहीं हैं तो आप पुदीने की पत्ती का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास पुदीने की गोलियाँ नहीं हैं तो पत्तियों को कैसे यूज़ करेंगे वो सुन लीजिए। तो पहले आप पुदीने की पत्ती को लेकर धो लीजिए, उसको पीस कर उसका रस आप निकाल लें और उस पुदीने के एक चम्मच रस को आप इस रेमेडी में मिला लें। पुदीने की जो पत्ती होती है वो एंटीसेप्टिक होती है, घाव को तेज़ी से भरने का काम करती है। जितना ज़्यादा ये हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है उससे कई ज़्यादा ये हमारे चर्म रोग को ठीक करने में कारगर है। जब कभी हमें इंडाइजेशन होता है, हमारा खाना ठीक से हजम नहीं होता है, तो उस समय आप क्या करेंगे, एक पुदीने की गोली अगर आप खा लेंगे तो आपका खाना भी ठीक से डाइजेस्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है पुदीने की दो गोलियाँ और अच्छे से दोनों को मिक्स कर लेना है। ये जो नुस्खा हमने बनाया है ये आपके पुराने से पुराने दांत खाज खुजली को जड़ से समाप्त कर देगा। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम बाज़ार की जो क्रीम है वो लगा लेते हैं, मगर क्या होता है कि तब तक ठीक हो जाता है, फिर लगाना बंद कर दो तो वापस से दांत खाज खुजली की समस्या बढ़ती जाती है। ये होम रेमेडी हमारी बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। इसको लगाने से पहले आप क्या करें कि दांत खाज खुजली की जो जगह है उसे आप गर्म पानी में एक कपड़ा डिप करके गर्म पानी से आप उस जगह को क्लीन कर लें। उस एरिया को गर्म पानी से क्लीन करने के बाद एक रुई ले लें और फिर रुई की मदद से आप इसे अपनी दांत खाज खुजली की जगह पर लगाएं। कोशिश करें इस नुस्खे को आप रात को लगाएं, रात को सोने से पहले लगाएंगे तो रात भर ये नुस्खा आपके इन्फेक्टेड जगह पर लगा रहेगा और बहुत ही अच्छी अच्छी तरीके से ये काम भी करेगा।
और बस इस नुस्खे को कॉटन बॉल की मदद से अपने इन्फेक्टेड जगह पर लगाएं। अभी तो मैं फ़िलहाल अपने हाथों पर आपको लगा के बता रही हूँ कि किस तरीके से आपको लगाना है। ज़्यादा रब रब करके ना लगाएं, हल्के हल्के हाथों से लगाएं। पुदीना जो हमने इसमें मिलाया है, पुदीने की वजह से हम हमें इस जगह पर राहत मिलेगी, ठंडक मिलेगी और खुजली जो है उसकी समस्या दूर हो जाएगी। और नीम का तेल जो हमने इसमें मिलाया है, नीम का तेल जो है इस इन्फेक्शन को जड़ से समाप्त कर देगा और आपको इससे राहत मिलेगी। इसके अलावा आप नीम की पत्तियाँ लें, उसे उबाल लें, धो करके नीम की पत्तियों को धो लें पहले, उसके बाद एक पानी में उसको उबाल लें और उस पानी को आप अपने नहाने के पानी के साथ मिलाएं और उस पानी से आप कभी कभार नहाएं। एक पतीले में एक से दो ग्लास पानी ले लें, कुछ पत्तियां डाल दें उसमें, ऐसे ही खड़े नीम की पत्तियां डाल लें और उसे अच्छे से उबालें और उस पानी को आप छान करके अपने नहाने के पानी के साथ मिलाएंगे और इससे आपको कोई भी स्किन इन्फेक्शन होने नहीं पाएगा। अगर कोई स्किन इन्फेक्शन हो भी गया है तो वो जड़ से समाप्त हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? यदि वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।